हेलो एवरीवन तो कैसे हैं आप लोग? मैं होप करता हूँ आप लोग बढ़िया ही होंगे। इससे पहले मैं ये एपिसोड स्टार्ट करूँ, this video is sponsored by manga Hindi dot com. अगर आपको कोई सी भी manhwa manhua मांगा है उसे हिंदी में रीड करना है तो फिर आप Description में दिए गए लिंक पे क्लिक करके जो फर्स्ट में वेबसाइट आपको दिख रही होगी उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो अब एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। रे ने फर्स्ट वेव के अंदर जितने भी मरमैन आए होते हैं उन्हें मार दिया होता है एंड फर्स्ट वेव को क्लियर कर दिया होता है। जितने भी हंटर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते हुए रे के तरफ भगे चले आ रहे होते हैं एंड वो उससे करीब आके बोल रहे होते हैं कि असल में तुम हो कौन। रे उनसे बोलने लगता है कि ये जो सारी चीज़ है वो अभी भी ख़त्म नहीं हुई है, अभी और भी ढेर सारी वेव है ना वो हमारे पास आएगी। अगर हमें सर्वाइव करना है तो अच्छे से तुम्हें भी रेडी है वो रहना होगा, क्योंकि ये जो डंजन का रैंक है वो अब बी से ए रैंक है वो हो चुका है। और ये सारे लोग हैं वो रे से बोल देते हैं कि हाँ हम अच्छे से तैयार है। इतने में रे जब साइड में देखता है तब चूही काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है वो कर रहा होता है एंड रे उसे देख के कहने लगता है कि मेरे को अच्छे से पता था कि तुम अच्छे से प्लान कर रहे थे कि सारी जब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंटेंस हो जाएगी तब तुम बीच में एंट्री मारोगे और सारे अब लोगों की अटेंशन अपने तरफ ग्रैब करोगे, लेकिन मैंने तुम्हारा ये जो प्लान था ना इसे पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। चिंता मत करो, टाइम ऐसे ही पास होते रहेगा तो फिर अंत में जाके सारे हंटर्स है ना वो मेरी ही साइड पे हैं वो आएंगे। रे अपनी स्टेटस विंडो देखता है तब उसे पता चल जाता है कि उसका लेवल 24 हो चुका है और वो बोलने लगता है कि इसी तरह से चलता रहा तो फिर ये जो डंजन का हार्श इन्वायरमेंट है ना इसके अंदर मैं लेवल 30 तक तो आराम से पहुंच ही जाऊंगा। एंड इसी तरह से दो वेव आके चले जाती है एंड हमें फोर्थ वेव को दिखाया जाता है। फोर्थ वेव में भी कुछ मरमैन आए होते हैं तो फिर रे उन्हें मार देता है एंड उसके बाद ये जो फोर्थ वेव होती है वो भी क्लियर है वो हो जाती है। लेकिन जैसी वो क्लियर होती है तब रे साइड में देखता है तो कुछ हंटर्स काफ़ी ज़्यादा उदास है वो बैठे होते हैं और एक बोल भी देता है कि हम में से चार लोग हैं ना वो ऑलरेडी मर चुके हैं। एंड ये बोलते हुए वो काफ़ी ज़्यादा उदास है वो हो रखे होते हैं। रे भी ये देख के सोचने लगता है कि हाँ ये जो चीज़ है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉसिबल थी, लेकिन मैं चाहता था कि इस जगह पे कोई भी एक भी बंदा है ना वो मरे ना। इतना सोचने के बाद रे काफ़ी ज़्यादा चिल्लाते हुए बोल देता है कि ये जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है वो प्रॉपरली फाइट है वो क्यों नहीं कर रही है। रे के चिल्ला के ये कहने के बाद जितने भी वो गिल्ड के लोग होते हैं नॉर्दर्न आर्मी के वो थोड़ा सरप्राइज है वो हो रहे होते हैं एंड वो रे से बोलते हैं क्या, और लेकिन रे उनसे चिल्ला के बोलने लगता है कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से तुम्हारी स्ट्रेटेजी पता है, तुम लोग अंत तक के लिए अपनी जो ताकत है उसे बचा रहे हो, इधर प्रॉपरली फाइट ना करें। इधर दूसरे भी अब जो इंडिविजुअल वाले हंटर्स होते हैं जो नॉर्दर्न आर्मी से नहीं होते हैं वो भी चिल्ला के बोलने लगते हैं कि हाँ बिल्कुल सही कहा। और दूसरा कोई बोल रहा होता है कि नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है उसका एक भी बंदा है वो बिल्कुल भी नहीं मरा है और इधर इनको तो चोट भी नहीं लगी है। रे भी चिल्ला के बोलने लगता है कि एटलीस्ट तुम प्रॉपरली फाइट तो करो कि या फिर तुम जितने भी हंटर्स हैं उन्हें सिर्फ सेक्रीफाइस होते हुए देखते रहोगे पीछे से और तुम्हारे लिए। सू अपने ब्रदर होता है उसके पास आ जाता है एंड वो बोल रहा होता है ब्रदर ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा है ना वो आगे बढ़ रही हैं। चोई भी ये सुनने के बाद कहने लगता है कि मेरा जो प्लान है वो पूरी तरह से बर्बाद है वो हो रहा है। मैंने सोचा था कि इधर मैं अपनी गिल्ड के कुछ यूजलेस लोग हैं उन्हें अब यूज़ करूँगा और इधर जो अब इंडिविजुअल वाले हंटर्स दूसरी तरफ से आए हैं उन्हें यूज़ करूँगा स्टार्टिंग की जो वेव्स हैं उन्हें क्लियर करने के लिए। लेकिन ये वाला जो प्लान है ना वो मेरा अच्छे से काम है वो नहीं करने वाला, क्योंकि अब मेरी गिल्ड के जो लोग हैं उन्होंने भी ऑलरेडी रियलाइज़ है वो कर लिया है कि वो सेक्रीफाइस की तरह यूज़ है वो हो रहे हैं। और यहाँ पे जो लो रैंकिंग वाले हंटर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हिल चुके हैं इस सबसे। वो जो पर्सन का प्लान है वो मेरे फेवर में ना काम करने के बाद वो जो कमीना है ना उसके फेवर में काम कर रहा है, ये रे की बात कर रहा है। इतने में सू होता है वो बोल रहा होता है ब्रदर, जो ही अपने ब्रदर से बोलने लगता है कि अभी के लिए हम जिस तरह से कंटिन्यू कर रहे थे हम उसी तरह से कंटिन्यू है वो करेंगे और हम पीछे से वो देखते रहेंगे बस। वो रे के बारे में कहने लगता है कि जिस तरह से इसने अपनी ताकत है वो दिखाई है उसके बीच में और मेरे जैसा एक ए रैंक वाला हंटर है उसके बीच में बहुत ज़्यादा बड़ा गैप है वो है, तो फिर मैं उसे आराम से वो हरा सकता हूँ। और ये ज़रा देखो तो ये जो फ्रंट लाइन है उसमें जाके फाइट करने की वजह से ये अपना स्टेमिना ये सब भी है ना उसे काफ़ी ज़्यादा ख़त्म है वो कर रहा है। तो फिर तू चिंता मत कर, अंत में तेरे को मैं आराम से मार ही दूंगा। सब लोगों को बताया जाता है नोटिफिकेशन के थ्रू में कि जो अब फिफ्थ वेव है वो स्टार्ट होने वाली है, मिडल बॉस आ रहा है। और यहाँ पे हमें मिडल बॉस को दिखाया जाता है, वो अब वाटर में से बाहर है वो आ रहा होता है। वो एक वाटर गोलम होता है जिसे देखने के बाद दो लोग कह रहे होते हैं कि ये असल में है क्या चीज़, इतना बड़ा वाटर गोलम। वो वाटर गोलम अपना एक अटैक है वो रेडी कर रहा होता है वाटर गन वाला, लेकिन जो रे होता है वो चिल्ला के सब लोगों से बोल देता है सब लोग इससे बचो। अपने पेट में से एक वाटर गन है उसे मारा होता है, लेकिन बाकी के जितने हंटर्स होते हैं उन्होंने उसे डॉज है वो कर लिया होता है रे के चिल्लाने की वजह से। और यहाँ पे जो कुछ आर्चर्स वाली लड़कियाँ होती हैं वो अपने एरो इसके ऊपर मार देती हैं, लेकिन उस गोलम को उन तीरों से ज़्यादा कुछ फ़र्क है वो नहीं पड़ा होता है। और भी दूसरे हंटर इससे हेड ऑन फाइट करने के लिए जा रहे होते हैं, लेकिन वो अब देखते हैं कि उनके जो वेपन के अटैक है उससे इस वाटर गोलम को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होता है। एंड उस वाटर गोलम ने ही एक बंदे को दूर है वो फेंक दिया होता है। ये देखते हुए एक जो आर्चर वाली लड़की होती है वो बोलने लगती है हमारा कोई भी अटैक है वो इसके ऊपर काम है वो नहीं कर रहा है। दूसरी लड़की बोल रही होती है तो फिर हम इस मॉन्स्टर के साथ किस तरह से फाइट है वो कर सकते हैं। रे भी वो जो वाटर गोलम होता है उसके तरफ बढ़ जाता है। उसने अपने दोनों वेपन्स के ऊपर वो डोमिनेशन ओवर फायर है वो लगा रखा होता है, तो फिर उसकी स्पीयर और शील्ड जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा जल रहे होते हैं। एंड वो जंप कर चुका होता है वाटर गोलम के ऊपर और वो जल्दी से वाटर गोलम के मुंह पे ही है वो अपनी स्पीयर से मारता है। उसका सर ही आधा है वो जल चुका होता है उसकी डोमिनेशन ओवर फायर की इतनी ज़्यादा हीट की वजह से। एंड रे ज़मीन पे लैंड भी आराम से कर चुका होता है। आसपास में दो जो हंटर होते हैं एक बोल रहा होता है कि ये जो अब बंदा है ये असल में है कौन, और रे सब लोगों से चिल्ला के बोल देता है कि ये जो जगह है इस जगह पे मैजिक पावर चारों तरफ बहुत ज़्यादा है, तो फिर तुम लोग ये जो पावर है इसको अच्छे से यूज़ करने की कोशिश करो, ये पावर को अपने जो वेपन है उसके ऊपर कोट करो। ये सुनते हुए एक लड़की कहने लगती है कि ये जो चीज़ है वो सिर्फ हाई रैंकिंग वाले हंटर है वो कर सकते हैं, क्या ये मैं कर सकती हूँ क्या? और वो ट्राई करती है तो फिर वो ढेर सारी मैजिक पावर आसपास में होने की वजह से अपना जो तीर है उसके ऊपर वो मैजिक पावर है उसे कोट कर पाई होती है एंड उस गोलम के ऊपर वो फेंक भी देती है। तो फिर उस गोलम को इस तीर की वजह से थोड़ा डैमेज है वो हुआ होता है। तो फिर आसपास में जितने लोग होते हैं वो भी अपने वेपन्स को कोट कर पा रहे होते हैं। मैजिक पावर से एक बोल रहा होता है कि हमारे जो अटैक है वो इस गोलम के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो फिर हम इसे जीत सकते हैं। और ये सब इसी तरह से मोटिवेट है वो हो रहे होते हैं। रे ये देख के कहने लगता है कि ये सारे लोगों के अटैक है वो अब इसके ऊपर काम तो कर रहे हैं गोलम के खिलाफ, लेकिन फिर भी ये इतने ज़्यादा पावरफुल अटैक नहीं है कि हम ये जो गोलम है इसे हरा पाएँ। इसी के बाद रे अपनी स्पीयर के अंदर ढेर सारी फायर को एब्जॉर्ब कराने लगता है, एब्जॉर्ब करवा रहा होता है एंड वो कह रहा होता है कि मेरे पास सिर्फ एक ही चांस होएगा और मैं ये जो अब वाटर गोलम है इसकी जो कोर है ना बीच में मेरे को उस पर ही मारना होगा, तभी मैं ये कर पाऊंगा। लेकिन अभी के लिए मेरे को थोड़ा और टाइम है वो चाहिए सब कुछ तैयार करने के लिए। इतने में जो वाटर गोलम होता है वो अपना एक अब वाटर ब्रेथ होती है उसे रेडी करने लग रहा होता है, जिसे देखते हुए ये लोग थोड़ा परेशान हो रहे होते हैं। लेकिन रे ये देखता हुआ कह देता है कि मेरा चांस आ चुका है। वो अपनी ये जो अब स्पीयर होती है जिसके अंदर उसने ढेर सारी फायर को अब एब्जॉर्ब है वो करवाया होता है, उसे इस वाटर गोलम की जो कोर होती है बीच में उसके तरफ ये वो फेंक देता है। ये स्पीयर इतनी ज़्यादा तेज़ी से जाती है कि वो वाटर गोलम के पूरा आर पार है वो चले जाती है एंड वाटर गोलम इसी तरह से फिनिश है वो हो जाता है। नोटिफिकेशन आ रहा होता है कि तुम लोगों ने जो अब मिडल बॉस है उसे सक्सेसफुली अब हरा है वो दिया है। और दूसरे कुछ सपोर्टर्स लोग हैं ना वो सही में काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज के अंदर हैं एंड सब लोग अपना जो एक इंटरेस्ट है ना वो एक बंदे के ऊपर दिखा रहे हैं स्पेसिफिकली। इतने में रे ने जो स्पीयर फेंकी होती है वो उसे अपने पास है वो दोबारा बुला भी लेता है एंड उसकी स्पीयर उसके हाथ में आ भी जाती है। वो कह रहा होता है कि जब मेरी स्पीयर लेवल अप हो गई है तब ये इस एबिलिटी है ना इसके पास आ चुकी है कि मैं इसे कभी भी अपने पास है वो बुला सकता हूँ। ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट है। रे ने वाटर गोलम को मारा होता है तो आसपास में जितने भी हंटर्स होते हैं उन वो तो पूरी तरह से शांत है वो हो चुके होते हैं। लेकिन इतने में एक जो बंदा होता है वो कहने लगता है कि मैंने एक रूमर है वो सुना था सुपर रुकी के बारे में कि वो अपना एक शील्ड और स्पीयर है उसे यूज़ करता है, तो फिर अब मैं समझ गया ये जो बंदा है ना ये वही सुपर रुकी है। दूसरा कोई हंटर और ज़्यादा एक्साइटेड होते हुए कहने लगता है कि ये जो इसका रैंक है ना वो एक हीरो रैंक जैसा ही है, ऑलमोस्ट उतना ही है, इसका मतलब है ये एक ए रैंक तो है ना वो हो गई। और इसी के बाद दूसरा कोई बोलने लगता है कि हम ये जो चीज़ है इसे सर्वाइव कर सकते हैं, सुपर रुकी है ना वो हमारे साथ है। ये लोग अब थोड़ा मोटिवेट है वो हो चुके होते हैं। इतने मेरे को बताया जा रहा होता है कि तुमने वाटर गोलम को मार दिया है तो फिर तुम्हें रिवॉर्ड है वो दिया जा रहा है। उसे पहला रिवॉर्ड मिलता है the jewel of water है वो दिया जाता है। उसका जो फॉल ऑफ हेवन वाला सपोर्टर होता है वो भी अब बस थोड़ा स्माइल है वो कर रहा होता है उसको देखते हुए। और इतने में और भी बताया जा रहा होता है कि ढेर सारे सपोर्टर रे के तरफ अपना इंटरेस्ट है उसे दिखा रहे हैं। और रे ये देखते हुए कहने लगता है कि क्या मेरे को और भी अब सपोर्टर्स हैं वो मिलने वाले हैं क्या।
थोड़ा खुश होते हुए रे ने ये बोला होता है, लेकिन इतने में उसका द फॉल ऑफ हेवन वाला सपोर्टर होता है वो अब बोल देता है कि उसे ये चीज़ इतनी ज़्यादा पसंद है वो नहीं आ रही है। ये देखने के बाद जितने भी सपोर्टर्स जो रे में इंटरेस्ट होते हैं वो अपना इंटरेस्ट है उसे खो देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। और रे ये देख के थोड़ा गुस्सा है वो करने लगता है एंड वो बोलता है अरे यार, लेकिन फिर भी ये जो अब प्लेयर वाली एबिलिटी है ना वो काफ़ी ज़्यादा काफ़ी है, तो फिर अभी के लिए मेरे को और ज़्यादा स्पॉन्सर की वैसे ज़रूरत भी नहीं है, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल ऑलरेडी है। कहने लगता है कि अब मैं ज़रा अच्छे से याद करूँ तो फिर डीमन किंग के पास भी उतने ज़्यादा सपोर्टर्स है ना वो बिल्कुल भी नहीं थे, उसके पास काफ़ी ज़्यादा कम थे और ये फिर भी इतना ज़्यादा वो स्ट्रॉन्ग है वो हो चुका है। तो फिर अब मैं जितना सोचूं मेरे को डीमन किंग और ज़्यादा इंप्रेसिव है ना वो लग रहा है। लेकिन वो जो साइड में से चोई रे को देख रहा होता है तब वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा है वो कर रहा होता है एंड वो कह रहा होता है कि ये जो बंदा है ये इतने कम टाइम में इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है वो कैसे हो गया। मेरे को लगा था कि ये अभी अभी बी रैंक पे है ना वो पहुंचा होगा, लेकिन अभी इसकी जिस तरह से मैंने पावर देखी है ना वो एक ऑलमोस्ट ए रैंक वाला हंटर की है ना वो थी। इतने में चोई काफ़ी ज़्यादा चिल्लाते हुए सलीशिया को बुला लेता है एंड सलीशिया वहाँ पे आ जाती है और वो कहने लगती है कि अब ये जो है ना हमें अपना मूव है वो कर लेना चाहिए। क्या अभी तक सारी जो चीज़ें थी वो तुम्हारा प्लान था उसके हिसाब से हो रही थी क्या? हम और देर तक ऑब्जर्व है इस तरह से बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर ये सारी जो तुम्हारा प्लान है वो थोड़ा इधर उधर ऑफ कोर्स है वो जा चुका है तो फिर हमें एक नया प्लान है और सारी चीज़ें अच्छे से डिसाइड है वो नए तरीके से है वो कर लेनी चाहिए एंड तुम्हें गिव अप भी कर लेना चाहिए। और यहाँ पे वो रे को रेफर कर रही होती है क्योंकि इसे टास्क दिया होता है इसी के द्वारा रे को मारने का, तो फिर ये उसके लिए गिव अप करने के लिए बोल रही होती है। चोई समझ जाता है एंड सोच रहा होता है कि सलीशिया उसे ये जो रे है उसके ऊपर गिव अप करने के लिए कह रही है, लेकिन वो चिल्लाते हुए सलीशिया से कहने लगता है कि तुम्हें लगता है कि मैं गिव अप करूंगा, मैं जिसने ये जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड थी उसे बनाया है एंड इतना अभी स्टार्टिंग से ऊपर है वो लेकर आया हूँ इस पॉइंट पे जहाँ पे वो अभी है। मैं अब एक ऐसा हंटर हूँ जो पूरा वर्ल्ड है उसे रूल करेगा, तुम्हें लगता है क्या मैं लूज करूंगा क्या? एंड वो अपनी स्वॉर्ड होती है उसे इन्वेंट्री से निकाल लेता है एंड वो चिल्लाते हुए अपनी गिल्ड के सारे हंटर से बोल देता है नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड अपने आप को तैयार कर लो, अब हम अपनी पूरी फुल फोर्स है उससे ये जो डंजन है उसमें रेड है वो करेंगे। ये सुनने के बाद जितने भी उसके हंटर्स होते हैं वो और ज़्यादा मोटिवेट है वो हो चुके होते हैं, फाइट करने के लिए रेडी हो चुके होते हैं। चोई और भी कह देता है कि मैं ये जो अब एक किंग है ना वो अपना प्राइड अपना घमंड है उसे कभी भी खोना है वो बिल्कुल नहीं दे सकता है। लेकिन जब वो साइड में देखता है तब उसे ये जो सलीशिया का मास्क होता है ना वो दिखाई देता है और उसे देखने के बाद वो याद करने लगता है कि वो मास्क उसने सलीशिया को दिया था एंड उससे कहा था कि तुम ये जो अब वाइस गिल्ड लीडर है ना वो बनने वाली हो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड की, तो फिर तुम्हारा जो चेहरा है ना वो काफ़ी ज़्यादा वीक लुकिंग है, इसीलिए कोई भी तुम्हें अच्छे से फॉलो है ना वो नहीं करेगा, तो फिर ये तुम्हारे लिए मास्क है उसे मैंने प्रिपेयर है वो कर लिया है। और इसी के बाद वो अपना प्रेजेंट में आ जाता है एंड कहता है कि ज़रा देखो तो एक जो कुत्ता है वो अपना मालिक है उसे ही अब काटने वाला है और वो सलीशिया का ये जो मास्क होता है उसके ऊपर लात रख के उसे तोड़ देता है। इसका मतलब है सलीशिया ने नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है उसे अब पूरी तरह से छोड़ा है, वो दिया है। और इसी बीच में एक और मॉन्स्टर्स की वेव है वो स्टार्ट हो चुकी होती है। नॉर्दर्न आर्मी के गिल्ड है लोग हैं वो अब फाइट करने चले जाते हैं तो फिर वो ढेर सारे जो अब मॉन्स्टर होते हैं उन्हें मार रहे होते हैं। एक हंटर बोल रहा होता है एक को मारते हुए कि हम जो नॉर्दर्न आर्मी के गिल्ड है उनकी रियल पावर है वो मैं दिखाता हूँ, लेकिन इतने में जब वो साइड में देखता है तब रे ढेर सारे मॉन्स्टर्स को अपनी स्पीयर के साथ ऐसे ही वो मारे जा रहा होता है। ये देखते हुए ये बंदा कहने लगता है कि वेल इसके कंपैरिजन में तो मैं जो था ना वो कुछ भी नहीं था। और दूसरे जो अब वो इंडिविजुअल वाले हंटर्स होते हैं जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के नहीं होते हैं वो पहले से फाइट कर रहे होते हैं, वो कहने लगते हैं कि ये हमारा सुपर रुकी है। रे ढेर सारे ये जो मरमैन होते हैं उन्हें अपनी स्पीयर से भोग भोग के वो मार रहा होता है। रे थोड़ा रुक चुका होता है और वो देखता है कि उसका लेवल अप है वो हो चुका है थोड़ा सा, और वो ये देखते हुए कहने लगता है कि नॉर्मली जो लोग हैं उन्हें लग रहा होगा कि मैं अपना स्टेमिना है उसे काफ़ी ज़्यादा ख़त्म है वो कर रहा हूँ, लेकिन असल में ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि मेरा लेवल अप है वो धीरे धीरे होते जा रहा है तो फिर मैं स्ट्रॉन्गर है वो हो रहा हूँ, मेरा स्टेमिना भी थोड़ा वो हो रहा है। लेकिन पीछे से एक मरमैन रे के ऊपर अटैक कर चुका होता है और सेलिशिया चिल्ला के बोल देती है तुम्हारे पीछे, और रे जल्दी से वो जो पीछे मरमैन होता है उसे मार देता है और सेलिशिया वहां पे आ चुकी होती है। हमें फाइनली उसकी पहली बार शक्ल है वो अच्छे से दिखा दी गई होती है। वो कहती है कि तुम शायद पीछे अच्छे से नजर है वो नहीं रखते हो, लेकिन रे उसे कह देता है कि मेरे को उसकी ज़रूरत भी नहीं है, और इतना कहते हुए वो वहाँ से चले जाता है। सेलिशिया ये देख के थोड़ा उदास हो जाती है और वो कहने लगती है कि अच्छा तो फिर तुम मेरे से थोड़ा डिसअपॉइंटेड हो, लेकिन फिर भी मैं इस जगह पे बिल्कुल भी नहीं रुक सकती। और वो सामने जो मॉन्स्टर्स होते हैं उन्हें मारने के लिए चले जाती है। वो कह रही होती है मैं इधर जितने ज़्यादा हंटर सेव कर सकती हूँ मैं उतना पूरा अब अच्छे से ट्राई है वो करूँगी, मैं अपनी पूरी लिमिट है उन्हें पास है वो कर दूंगी और मैं तुम्हें अपना रिजॉल्व है ना वो दिखाऊंगी कि मैंने ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है इसे लीव है वो कर दिया है और मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि मेरा जस्टिस है वो इधर दूसरे जो लोग हैं उन्हें सेव है वो करता है। इसी के बाद हमें दिखाया जाता है ये लोग एक और ये जो वेव होती है इसे पूरी तरह से फिनिश कर देते हैं, लेकिन हमें एक बंदे को दिखाया जाता है जो ज़मीन पे पड़ा होता है, काफ़ी ज़्यादा चोट लग रखी होती है उसे, और उसका एक फ्रेंड काफ़ी ज़्यादा चिल्लाते हुए सब लोगों से बोल रहा होता है प्लीज़ क्या कोई मेरे को एक पोशन है वो दे देगा, मैं पक्का तुम्हें वापस से वो कर दूंगा जब हम इस डंजन से बाहर निकल जाएंगे तो। और वहाँ पे पीछे भी एक बंदा रोते हुए बोल रहा होता है हीलर, हमें हीलर चाहिए। रे इन लोगों को देखता हुआ सोचने लगता है कि ज़रा देखो तो हम जब यहाँ पे आए थे तब पूरे 110 लोग है ना वो इस जगह पे आए थे एक बार में, लेकिन हम में से आधे लोग भी है ना वो बिल्कुल नहीं बचे हैं। इतने में सलीशिया रे के करीब आ जाती है और वो उससे पूछने लगती है क्या तुम सही हो रे? रे भी उससे बोल देता है हाँ मैं सही हूँ और तुम भी सलीशिया। सलीशिया बोल देती है हाँ, लेकिन इतने में उधर पीछे जो लोग होते हैं ना उसकी अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के वो उससे बोलने लगते हैं कि तुम धोखेबाज हो, तुम धोखेबाज हो, ही वो चिल्ला रहे होते हैं सलीशिया को। और रे इन्हें देख के सोचने लगता है कि ज़रा देखो तो सलीशिया अभी भी इनके गिल्ड की वाइस लीडर है, लेकिन ये उसे इस तरह से ट्रीट है वो कर रहे हैं। अब मैं क्या बोलूँ, ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी के लोग हैं वो इधर उधर दूसरे लोग हैं ना बिना किसी रहम के मारते रहते हैं उन्हें। तो फिर इन जैसे लोगों के लिए सलीशिया जो बहुत ज़्यादा अच्छे मोरल्स ये सब है ना वो मेंटेन करके रखती है, उनके लिए ये सही में काफ़ी ज़्यादा आंखों में खटक है वो रही होगी। इतने मेरे सलीशिया से बोलने लगता है क्या तुम ये सही में करने वाली हो तुम, जबकि वो जो लोग हैं उनकी वाइस गिल्ड मास्टर हो, अगर तुम मेरे साथ ज्वाइन कर लोगी तो फिर तुम अपनी पीठ अपने जितने भी लोगों के लिए तुम केयर करती हो ना उनकी तरफ अपनी पीठ है वो कर लोगी और तुम रिग्रेट नहीं करोगी क्या इसे। सलीशिया उससे बोल देती है कि हाँ मैं इसीलिए वो है ना वो कर रही हूँ, वो सारे लोग मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उन उनके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा केयर है वो करती हूँ। तो फिर इस तरह से अब मैं साइड में बैठ के सब कुछ देखी है ना वो सकती नहीं हूँ, जब मेरे ये जो अब लोग हैं वो इतना ज़्यादा अब गलत रास्ता है उस पर चल रहे हैं। तो रे उससे बोल देता है कि चोई भी अपना मूव है वो बहुत ज़्यादा जल्दी करने वाला है। सलीशिया उससे बोलने लगती है कि हाँ मैं उसके लिए पूरी तरह से तैयार हूँ। इतने में इन लोगों को नोटिफिकेशन के थ्रू में बताया जाता है कि ये जो अब तुम्हारी लास्ट वेव है वो स्टार्ट होने वाली है और ये जो अब नोटिफिकेशन होती है वो रेड हो जाती है एंड उन्हें बताया जा रहा होता है वार्निंग वार्निंग, ये जो अब राहीन डंजन है उसका बॉस है वो अपीयर हो रहा है। वहाँ पे पूरी ज़मीन हिल रही होती है और राहीन रिवर में से एक बड़ा सा जाइंट अर्थ वॉर्म होता है वो बाहर निकल जाता है, जिसे देखते हुए सब लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान है वो हो रहे होते हैं। रे भी ये जो जाइंट रिवर वॉर्म होता है इसे देख के थोड़ा सरप्राइज है वो हो रहा होता है, लेकिन इतने में सलीशिया उससे बोल देती है कि चोई है उसके पास पक्का कोई तरीका है ये जो रिवर वॉर्म है इसे मारने का, उसने इसे कुछ है वो खिलाया होगा और उसके पास एक तरीका है इसे मारने का, और इससे पहले वो ये जो रिवर वॉर्म है उसे मारे, हमें ये जो लोग हैं ना इन्हें अच्छे से संभालना होगा। और यहाँ पे हमें दिखाया जा रहा होता है नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के लोग हैं वो तैयार हो चुके होते हैं रे और सेलिशिया होती है उसके ऊपर अटैक करने के लिए, उन्हें मारने के लिए। सेलिशिया चिल्ला के सबसे बोलती है कि सब लोग अपने आप को तैयार कर लो और बाकी के हंटर्स जो अब ये नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के नहीं होते हैं उन्हें समझ नहीं आ रहा होता है कि इसका मतलब क्या है। सेलिशिया सबसे चिल्ला के बोलने लगती है कि ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है ना उनने तुम्हें स्टार्टिंग से यूज़ है वो किया है, क्या तुम्हें सारी जो चीज़ें थी वो स्टार्टिंग से थोड़ी ख़राब है वो नहीं लग रही थी क्या? मैं जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड की कभी एक वाइस गिल्ड लीडर थी वो तुम्हें टेस्टिफाई कर रही है कि ये लोग ये अब हम पे अटैक है वो करने वाले हैं, उसके बाद ये लोग तुम पे भी अटैक है वो करेंगे, तो फिर अगर तुम कुछ नहीं करते तो फिर तुम सिर्फ अपनी मौत का इंतजार है वो करोगे। रे इसे देख के सोचने लगता है कि ज़रा देखो तो ये जो अब मूड है ना वो किस तरह से चेंज है वो हो चुका है, ये सही में एक ड्रैगन स्लेयर है। तुम इसे जितना ज़्यादा अब यहाँ पे पुश करोगे ना ये उतना ज़्यादा और ज़्यादा पावरफुल है वो हो जाएगी। इतने में जो हंटर्स होते हैं उन्होंने सलीशिया की बात सुन ली होती है एंड एक बोल देता है कि अब हम बाद में भी मरने वाले हैं तो फिर इधर फाइट करके ही मरा जाए। लेकिन उधर साइड में जो चोई होता है वो बोल देता है तो कि ये कितना ज़्यादा पॉइंटलेस स्ट्रगल है वो कर रहे हो। तो फिर नॉर्दर्न आर्मी जिस तरह से मैंने सारी चीज़ें अच्छे से प्लान कर रखी है, तुम मूव करो और यहाँ पे कोई भी चीज़ हमें रोक नहीं सकती है। और वो चिल्लाता है रिवर वॉर्म, और ये जो रिवर वॉर्म होता है, जैसे उसने चोई का ऑर्डर माना होता है, वो ढेर सारा पानी है उसे ड्रिंक कर रहा होता है एंड वो पानी पीने के बाद आसमान में स्प्रे है वो कर देता है। वहाँ पे इसी पानी की वजह से काफ़ी ज़्यादा बारिश है वो हो रही होती है। रे ये देख के कहने लगता है कि ये रिवर वॉर्म है उसे इस तरह से यूज़ कर रहा है पूरा एटमॉस्फेयर इसके एडवांटेज में है ना वो लाने के लिए। रे फिर साइड में चोई को देखता है एंड कहने लगता है कि ये ये जो अब रेड है इसे फिनिश कर देगा तो फिर ये आगे जाके काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हीरो है वो बन जाएगा और इस तरह से इस एरा में एक हीरो पैदा है वो हो जाएगा और किंग ऑफ वॉर गंथर है वो बन जाएगा। और मैंने इस तरह से पूरा ये जो अब टाइम था ना इसमें कोई भी आराम है वो नहीं किया, इधर सिर्फ ट्रेनिंग ये सब है वो किया अपने आप को और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर करने के लिए। तो फिर क्या इसके खिलाफ में मैं जीत सकता हूँ क्या? चोई रे से कहने लगता है कि तुम्हारी फायर सही में काफ़ी ज़्यादा अजीब है कि वो इतनी ज़्यादा बारिश में भी इस तरह से जल रही है। इतने में रे चोई के ऊपर जंप कर चुका होता है, उसके ऊपर अटैक करता हुआ अपनी स्पीयर से, और उसने उसे अपनी स्पीयर से मारा भी होता है, लेकिन चोई ने अपनी स्वॉर्ड से उसके इस अटैक को ब्लॉक किया होता है, लेकिन उसे थोड़ा फ़र्क है वो पड़ा होता है जिसे रे ने नोटिस कर लिया होता है और वो थोड़ा स्माइल करता है। इसी के बाद वो लगातार अपनी स्पीयर से उसे मारता है और ये जो चोई होता है उसे फाइनली अपना एक स्पीयर से मार के पुश बैक है वो कर देता है। चोई काफ़ी ज़्यादा दूर है वो फेंक चुका होता है और उसे असल में कुछ समझ नहीं आया होता है, तो वो चिल्लाते हुए बोलने लगता है ये जो चीज़ है ये पूरी तरह से इम्पॉसिबल है, मैं इधर रिवर साइड में हूँ तो फिर मेरी जो अब पावर है वो और ज़्यादा इंक्रीज है वो हो चुकी है एंड ऑलरेडी मैं एक ए रैंक वाला हंटर हूँ। रे भी उससे बोल देता है कि मैं तुम्हें गारंटी देता हूँ कि जब मैं इस जगह पे आया था ना इस डंजन में, तब मैं तुमसे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर था। इतने में चोई रे से चिल्लाते हुए बोलने लगता है अच्छा तो फिर इतने कम टाइम के बीच में तुम्हारा जो सपोर्टर है उसने तुम्हें एक स्किल है वो कुछ दे दिया है क्या? रे उससे कहने लगता है कि मैं अभी तक इधर जो छोटे बच्चे थे ना उनकी तरह एक्टिंग कर रहा था, छोटे मोटे मूव है वो दिखा रहा था जानबूझ के, और मैं इधर जो मॉन्स्टर्स है उन्हें मार के और ज़्यादा ग्रो है वो हो सकता हूँ। चोई कोई रे की ये बात समझ नहीं आई होती है। रे उससे बोलने लगता है कि तो फिर ठीक है, तुम्हें समझ नहीं आया तो कोई बात नहीं, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वो दोबारा से रेडी हो चुका होता है चोई के ऊपर अटैक करने के लिए। चोई ये देखते हुए कहने लगता है कि मैं इससे इस तरह से बिल्कुल भी नहीं जीत सकता। तो फिर वो जो रिवर वॉर्म होता है उसका नाम चिल्ला के बोलता है कि मेरे को प्रोटेक्ट करो। तो फिर वो जो रिवर वॉर्म होता है वो अब कुछ वाटर बुलेट्स होती है उसे रे के ऊपर फेंक के वो मारता है। रे ने अपने आप को थोड़ा बचाया होता है। चोई काफी ज्यादा हंसते हुए रे से बोलने लगता है कि तुम सही में काफी ज्यादा घमंड में आ गए थे क्योंकि तुम्हें तुम्हारे जो सपोर्टर है उसने कोई स्किल ये सब है वो दे दिया है, तुम्हें नहीं पता। अब यहाँ पे मेरे को भी वो जो पर्सन है उसके द्वारा ताकत है वो मिली है ऐसी ताकत जो तुम जैसा कोई बंदा है ना उसे इमेजिन भी है ना वो नहीं कर सकता है। रे भी कहने लगता है कि ये जो है ना ये अब रिवर वॉर्म कैसे जो प्रोटेक्टिव इंस्टिंक्ट है ना उसकी तरह है, जैसे ये अपना एक बच्चा है उसे प्रोटेक्ट कर रहा है। इतने में जो अब वो रिवर वॉर्म होता है वो चोई को अपना खाने जा रहा होता है। रे भी ये चीज़ नोटिस कर लेता है तो वो भी जल्दी से इससे पहले वो जो रिवर वॉर्म है वो चोई को पूरा खा जाए, वो भी उसके मुंह के तरफ है वो भग चुका होता है। चोई भी थोड़ा सरप्राइज हो रहा होता है। दूसरी तरफ हमें सेलिशिया और चोई का जो ब्रदर सू होता है उन दोनों को दिखाया जाता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ लगातार फाइट कर रहे होते हैं, लगातार एक दूसरे को अपनी अपनी स्वॉर्ड से मार रहे होते हैं। और यहाँ पे इतने में सेलिशिया एक अटैक है उसके ऊपर कर देती है, लेकिन सू भी अपना एक दूसरा अटैक करके उसके इस अटैक को ब्लॉक है वो कर लेता है। और इसके बाद सू सेलिशिया की तरफ भग रहा होता है एंड वो चिल्ला के बोल रहा होता है कि अगर तुम अभी अपने घुटनों पे आ जाती हो और भीख मांगती हो तो फिर मैं एटलीस्ट तुम्हारी जान है उसे बख्श दूंगा और तुम्हारे को मारूंगा नहीं। तुम्हें लगता है क्या कि ये जो रे है वो जीतेगा क्या? हमारी जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है ना वही ये जो चीज़ है उसे अंत में जीतने वाली है। सेलिशिया भी उससे बोलने लगती है कि लेकिन असल में तुझे है ना वो हो क्या गया है, तूने मेरे साथ जो वादा किया था कि हम ये जो पूरी मैनकाइंड है उसे साथ में प्रोटेक्ट करेंगे उसका क्या। इसी के बाद ये दोनों लगातार दोबारा से अपनी स्वॉर्ड है वो एक दूसरे के साथ क्लैश है वो करने लगते हैं। दोनों एक दूसरे के अटैक को फिलहाल के लिए डिफ्लेक्ट कर रहे होते हैं और सेलिशिया अपनी स्वॉर्ड घुमा के अब थोड़ा अब अच्छा सा अटैक है वो सू के ऊपर करती है, लेकिन सू ने इस अटैक को भी है ना वो अच्छे से ब्लॉक कर लिया होता है। दूसरी तरफ हमें जो रिवर वॉर्म होता है उसको दिखाया जाता है। इस रिवर वॉर्म के पेट के अंदर जो अब रे और चोई होता है ना वो होते हैं। चोई रे से बोलने लगता है कि तू, मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि इतना ज़्यादा पागल होएगा कि तू ये जो अर्थ वॉर्म है इसके पेट के अंदर आ जाए। इस पे रे उससे कहने लगता है कि तुम ये क्या कह रहे हो, असल में मैं काफ़ी देर से यही इंतज़ार कर रहा था कि ये जो रिवर वॉर्म है ये तुम्हें कब खा जाए, क्योंकि रिवर वॉर्म अगर अपने बच्चे को प्रोटेक्ट करना होता है तो उन्हें अपने पेट में वो रख लेता है। और ये जो अब वॉर्म का पेट है वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई है। और इतना बोलते हुए रे अपनी ये जो स्पीयर होती है उसके अंदर ढेर सारी फायर होती है उसे एब्जॉर्ब है वो कराने लगता है और वो कहने लगता है कि ये जो अब रिवर वॉर्म है ना इसका जो पेट है वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, इसके अंदर तुम्हें जो अब तुम्हारा सपोर्टर है the ruler of river side इसके द्वारा जो सपोर्ट दिया गया है ना वो काफ़ी ज़्यादा अब डिक्रीज है वो हो जाएगा। तुम्हें जो स्पेशल पावर ये सब मिल रखी थी वो इधर ये जो ड्राई एटमॉस्फेयर है इसमें काफ़ी ज़्यादा यूजलेस है वो हो जाएगी। और इतने ज़्यादा सूखे एनवायरनमेंट में मेरी जो अब फायर है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है वो होगी। और नोटिफिकेशन के थ्रू में बताया जा रहा होता है कि रे ने अपनी स्पीयर को काफ़ी ज़्यादा अब फायर है उसे एब्जॉर्ब करवा दिया है तो फिर उसकी एफिशिएंसी ये सब है ना वो थोड़ी इंक्रीज हो चुकी है। और ये जो रिवर वॉर्म होता है उसके मुंह से भी काफ़ी ज़्यादा फायर है वो निकलने लगती है क्योंकि उसके पेट में काफ़ी ज़्यादा फायर फायर रे ने वो कर दिया होता है। चोई को भी इतनी सारी फायर देखने के बाद समझ नहीं आ रहा होता है कि वो क्या करे और वो थोड़ा परेशान होते हुए कहने लगता है कि ये कैसे हो सकता है, मैं तो अब ये जो किंग है वो बनने के लिए डेस्टेंड हूँ। चोई अपनी स्वॉर्ड लेकर रे के तरफ बढ़ चुका होता है और उसे मारने के लिए वो चिल्ला रहा होता है कि तुम असल में हो कौन। लेकिन रे अपनी स्पीयर से ही इसके काफ़ी ज़्यादा आर पार है वो चले जाता है और उसने चोई को मार दिया होता है। जैसे ही उसने चोई को मारा होता है उसका जो अब सोल होल्डिंग वाला स्कल होता है ना वो अब उस ये जो अब चोई की सोल होती है उसे अपने अंदर एब्जॉर्ब है वो कर लेता है। रे ये देख के बोलने लगता है कि जैसा मैंने सोचा था बिल्कुल वैसा ही है, इसको कोई भी मॉन्स्टर है उसकी सोल बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इसे अब नॉर्मल जो ह्यूमन लोग हैं उनकी सोल चाहिए और वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ह्यूमंस है ना उनकी चाहिए, जैसे कि कोई हीरो की। इतने में रे को नोटिफिकेशन आता है द फॉल ऑफ हेवन ने ये जो अब the ruler of river side है उसको अब यहाँ पे मार दिया है। और ये जो नोटिफिकेशन होता है ये देखने के बाद रे काफ़ी ज़्यादा शौक है वो हो रहा होता है। वो कहने लगता है कि क्या एक जो सपोर्टर है उसे मार दिया गया है क्या, और वो भी द फॉल ऑफ हेवन है उसके हाथों से। ये जो रूलर ऑफ रिवर साइड जो सपोर्टर है ना वो असल में चोई का सपोर्टर था, लेकिन अब वो मर चुका है। और यहाँ पे लास्ट नोटिफिकेशन आता है रे को कि द फॉल ऑफ हेवन तुम्हें देख के बस स्माइल है वो कर रहा है। रे ये देख के बोलने लगता है कि असल में क्या ये जो अब नॉर्मल बंदा है और वो मरेगा तो फिर उसका सपोर्टर भी है वो मर जाएगा क्या। लेकिन वो कह देता है कि डीमन किंग ने तो ऐसा मेरे अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा था कि कोई भी सपोर्टर है वो मर ही नहीं सकता है। और इतने में जो चोई की स्वॉर्ड होती है वो एक अब क्रो है उसके अंदर बदल जाती है, कौवे में बदल जाती है। और वो जो कौवा होता है वो रे से बोल देता है कि तुमने अभी तक जवाब है नहीं वो बिल्कुल नहीं दिया है, उसका जो फाइनल क्वेश्चन था ना उसका। और रे को याद भी आ जाता है कि चोई का जो लास्ट क्वेश्चन था वो ये था कि तुम असल में हो कौन। और रे ये सुन के अब सोचने लगता है कि मैंने इस जगह पे एक हंटर है उसे मारा है, मैं ये जो डीमन किंग का पाथ है ना उसे ही अब फॉलो है वो कर रहा हूँ, और इतना ही जो चीज़ है वो काफ़ी नहीं रहेगी मेरे को इस वर्ल्ड को चेंज करने के लिए, चाहे किस तरह का भी अब कलंक है वो लेना हो, चाहे कितना भी गलत काम है वो करना हो, वो मैं करूँगा। मैं ये जो डीमन किंग है उसे सरपास है वो करूँगा। तो फिर वो ये जो क्रो होता है उसे फाइनली बोल देता है कि मैं डीमन गॉड हूँ। रे से ये आंसर सुनने के बाद द फॉल ऑफ हेवन भी होता है ना वो बोल देता है कि वो तुम्हारा ये जो डिसीजन है उसे सपोर्ट है वो कर रहा है। और वो क्रो रे से ये सुनने के बाद बोल देता है कि ये कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग आंसर है वो था, तो फिर ठीक है मैं तुमसे कुछ टाइम में ना वो मिलूंगा। और वो जो कौवा होता है वो वहाँ से गायब हो रहा होता है और रे उसे कह रहा होता है कि हाँ तुम्हारा जो मालिक है ना उसे अच्छे से तुम अपना ये सारी जो चीज़ें तुमने देखी है ना वो बता ही देना। और इतने में नोटिफिकेशन आता है कि ये जो अब रहीन रिवर का बॉस है वो फाइनली मर चुका है। हमें दिखाया जा रहा होता है वो अर्थवॉर्म मर चुका होता है। जैसे ही रे ने रिवर वॉर्म को मारा होता है उसे नोटिफिकेशन आने लगता है कि तुमने ये जो अब मॉन्स्टर था इसे मारने में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट है वो किया है, तो फिर तुम्हें एसेंस ऑफ वाटर है वो दिया जा रहा है।
और रे का दो बार लेवल अप है वो हो जाता है। और बाहर जितने भी लोग होते हैं वो ये सब कुछ देख पा रहे होते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज है वो हो रहे होते हैं। और ये जो रे होता है वो ये जो रिवर वॉर्म होता है उससे बाहर आ चुका होता है। रे को उस जगह पे खड़ा देखने के बाद एक जो हंटर होता है वो चिल्ला देता है कि ये तो सुपर रुकी है। सुपर रुकी ने फाइनली ये जो अब बॉस मॉन्स्टर था उसे है ना वो मार दिया है। इतने में सलीशिया रे से चिल्ला के बोलती है कि रे जरा देख के, और हमें दिखाया जाता है ये जो चोई का ब्रदर होता है सू, उसने रे के ऊपर अटैक है वो कर दिया होता है और यहाँ पे रे ने अपने आप को डिफेंड है वो उससे कर लिया होता है। सू होता है वो चिल्लाते हुए रे से बोल रहा होता है कि तुम असल में तुमने मेरे ब्रदर है उसके साथ क्या किया है, तुम्हारी वजह से सारी चीज़ें है ना वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। और वो दोबारा से रे को अपनी स्वॉर्ड से मारने जा रहा होता है, लेकिन रे उसे अपनी शील्ड से ही मार के थोड़ा दूर है वो फेंक देता है। लेकिन वो सू दोबारा से रे के तरफ मारने के लिए बढ़ रहा होता है, लेकिन रे उसके मुंह के तरफ अपनी स्पीयर है वो कर देता है और उससे वो कहने लगता है कि हम जो हंटर्स हैं उनको एक ही रीज़न से ढेर सारी पावर से वो दी गई है कि हम इधर जो कमज़ोर लोग हैं उन्हें प्रोटेक्ट है वो करें, और यहाँ पे ग्रेट पावर के साथ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आती है। लेकिन तुम जैसे लोग जो वीक लोगों को कुछ भी है वो समझते नहीं है और जबकि उन्हें भी बिल्कुल मारते रहते हो, तो फिर तुम लोगों को एक हंटर कहलाने का भी हक है ना वो बिल्कुल भी नहीं है। सू थोड़ा शांत हो चुका होता है तो फिर रे उससे कह देता है कि आज के लिए मैंने बहुत ज़्यादा खून है वो बहा दिया है, और वो दूसरे तरफ मुंडी करके आ गया वो बढ़ चुका होता है और वो कह रहा होता है कि तुम इधर से जीते रहो और तुमने जो अपने गलत काम किए हैं उनके ऊपर खुद से रिफ्लेक्ट है ना वो करना। लेकिन सू एक मौका देख के रे को है वो मारने जा रहा होता है, लेकिन इससे पहले रे कुछ करता वहाँ पे सलीशिया है वो ऑलरेडी आ चुकी होती है और उसने सू होता है उसे मार दिया होता है। सू भी इस तरह से उस जगह पे मर चुका होता है और रे का जो सोल होल्डिंग स्कल होता है वो सू की आत्मा होती है उसे अपने अंदर एब्जॉर्ब है वो कर लेता है। रे सलीशिया से बोल देता है क्या तुम सही हो? सलीशिया उससे बोलने लगती है कि हाँ, और लेकिन असल में मैंने ये सारी चीज़ें अगर वो थोड़ा और पहले रोक दी होती तो फिर इस तरह की कोई भी चीज़ है वो बिल्कुल भी नहीं होती। वो थोड़ा उदास होते हुए बोल रही होती है। रे उससे बोलने लगता है कि तुम्हें इतना ज़्यादा गिल्टी फील करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, इसमें तुम्हारी भी कोई भी गलती है वो बिल्कुल भी नहीं है। और लेडी सलीशिया तुम इधर जितने भी ये सारे लोग थे ना इनसे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हो। इतने में सलीशिया कहने लगती है कि मेरा बस हो गया, मैं आगे से अपनी स्वॉर्ड है उसे कभी भी है ना वो नहीं उठाऊंगी। और इस टाइम पे ये जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड ने जितने भी सिंस किए हैं उनके लिए मैं अटोन है वो करूंगी। और इतना बोलते हुए वो वहाँ से वो जा रही होती है और रे उसे देख के कहने लगता है कि ये ये क्या वो अब पूरी तरह से टूट चुकी है क्या? वो जो आगे जाके एक इमॉर्टल नाइट है वो बनने वाली है, जो अब यहाँ पे ड्रैगन को मारेगी, ड्रैगन स्लेयर है वो बनेगी। नहीं, ये इस तरह से है ना वो बिल्कुल भी नहीं कर सकती, मैं इस तरह से सारी चीज़ों को होने है ना वो नहीं दूंगा, लेकिन अभी के लिए मैं कुछ भी है ना वो नहीं कर सकता हूँ, मैं सिर्फ इसे दूर से है वो देख सकता हूँ। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें दिखाया जाता है रे और ये सारे लोग जो बचे होते हैं वो डंजन से बाहर आ चुके होते हैं क्योंकि डंजन क्लियर हो चुका होता है। एंड जैसे ही सब लोग बाहर आए होते हैं तब बहुत सारे मीडिया वाले ऑलरेडी डंजन के बाहर इकट्ठा हो रखे होते हैं एंड वो उनका फ़ोटो खींचने लगते हैं। लेकिन एसोसिएशन से दो लोग आए होते हैं, वो चिल्ला के उनसे बोल देते हैं कि हम एसोसिएशन के तरफ से हैं, तो फिर तुम लोगों को इधर ज़्यादा फ़ोटो लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इतने में ये सारे जो अब न्यूज़ रिपोर्टर होते हैं उनमें से एक बंदा नोटिस करता है और बोलता है कि वो जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के लीडर थे चोई, वो कहाँ पे हैं। और यहाँ पे मैं पीछे देख पा रहा हूँ कि जितने भी नॉर्दर्न आर्मी के गिल्ड के लोग हैं उन्हें पीछे है वो खड़ा कर रखा है। इसका मतलब है कि अभी जो सेंटर में बंदा है ना उसी ने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट है वो किया है इस डंजन को क्लियर करने में। ये बंदा, इसका फेस और नेम किसी को अच्छे से पता नहीं है, तो फिर ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्कोप होगा। इतना बोलने के बाद वो अब जो है ना बोलने लगता है कि असल में तुम हो कौन, वो ऐसे बोल रहा होता है। और, और भी बहुत सारे जो रिपोर्टर्स होते हैं वो सब कुछ अच्छे से समझ चुके होते हैं और वो भी सब रे से बोलने लगते हैं कि असल में तुम हो कौन। और इससे पहले ये लोग और भी ज़्यादा कुछ बोलते, वहाँ पे ये जो अब हिमडाल होते हैं वो आ चुके होते हैं एंड वो सब लोगों को बता देते हैं कि ये वो सुपर रुकी है जिसके बारे में आजकल काफ़ी ज़्यादा रूमर है वो चल रहे थे। ये जब अपना पहली बार अवेकन हुआ था तब ये एक सी रैंक का अवेकनर है ना वो था, जिसे सुनने के बाद एक रिपोर्टर बोल रहा होता है अच्छा तो फिर ये वो सुपर रुकी है। दूसरा कोई बोलने लगता है कि ये जो हिमडाल है वो अब यहाँ पे लीग गिल्ड के लीडर हैं, उन्हें ऑलरेडी ये जो अब सुपर रुकी था इसके बारे में पता है, इसका मतलब है ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं क्या। इसी तरह से न्यूज़ रिपोर्टर अपना काम है वो कर रहे होते हैं, इन्फॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश करते हैं। इतने में हिमडाल सब लोगों से चिल्ला के बोल देता है कि ये जो हंटर्स लोग हैं वो एक हेलिश स्पेशल डंजन है उससे बाहर निकल के आए वो आए हैं, तो फिर तुम लोगों को बिल्कुल नहीं लगता है क्या कि इन लोगों को थोड़ा आराम है वो देना चाहिए। और ये जो है ना ये असल में हीरोज़ हैं जो सर्वाइव करके वापस आए हैं।
और जो हीरोज़ जो अब सरवाइव करके नहीं आ पाए हैं उनके लिए अभी आप लोग यहाँ पे ताली बजाइए। और जितने भी अब न्यूज़ रिपोर्टर लोग होते हैं वो हिमडाल की इसी बात पे ताली है वो बजाने लगते हैं। ये बताने लगता है कि जो डंजन का रैंक था वो एक स्पेशल रैंक था और स्टार्टिंग में जितने लोग इस डंजन के अंदर गए थे वो अब 111 थे, लेकिन इस हेल से जो बच के बाहर आ पाए हैं वो इनमें से आधे भी नहीं, पूरे 39 लोग ही हैं वो सर्वाइव करके यहाँ पे वापस है वो आ पाए हैं। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है। वो हमें ये जो अब हंटर एसोसिएशन होती है उसके जो लीडर होते हैं उनकी तरफ का सीन दिखाया जाता है। उनके पास वही वाला जो क्रो होता है ना वो उड़ के आ चुका होता है। जो ये जो अब चोई की स्वॉर्ड थी ना उससे एक क्रो है वो बन चुका था और रे ने इसे बता दिया था कि वो डीमन गॉड है। और ये जो कौवा होता है उसने सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो अब ये जो अब हंटर एसोसिएशन के लीडर होता है इन्हें बता दिया होता है। और ये बोलने लगते हैं तो फिर अब जिस तरह से तुमने मेरे को बताया है तो फिर मैं बता सकता हूँ कि वो जो अब बंदा था ना रे, उसे ऑलरेडी पता था कि ये जो अब वॉर में ना उसे कंट्रोल किया जा रहा है और उसे ये भी पता है कि ये जो अब एक हीरो है ना उसे किस तरह से क्रिएट है वो किया जाता है। कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ये।
ये जो कौवा होता है वो इनको और भी इंफॉर्मेशन है वो दे देता है। और असल में ये जो अब हंटर एसोसिएशन के लीडर है ना इनका नाम ओडिन है, तो आगे से इन्हें ओडिन ही बुलाएंगे।
ओडिन कहने लगते हैं कि अच्छा तो फिर वो कोई भी मॉन्स्टर है उसे मार के अपने आप को ग्रो है वो कर सकता है और इसने अब डीमन गॉड है वो बोला है। उस कौवे से इतना सब कुछ सुनने के बाद ही वो किसी दूसरा बंदा होता है उसे कॉल है वो कर लेते हैं एंड उससे बोल देते हैं कि मेरे को ये जो राहीन गेट के अब सर्वाइवर्स लोग हैं ना उनसे मिलने की प्रिपरेशन है वो कर दी जाए और हाँ ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है उसकी मेरे को कोई भी ज़रूरत नहीं है, तो फिर तुम उन्हें अच्छे से है ना वो निपटा लेना। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें सलीशिया को दिखाया जाता है, वो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड में आ जाती है और वो एक स्टेडियम रूम में आई होती है। तब उसे याद आ रहा होता है कि चोई ने किस तरह से उन्हें स्पीच दी होती है, लेकिन अब यहाँ पे सब कुछ है वो ख़त्म हो चुका होता है और वो ये सब कुछ देखने के बाद है वो बोल देती है कि हंटर मेरा बस हो गया, मेरे को नहीं बने रहना। इतने में वहाँ पे इसी के जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के कुछ लोग होते हैं वो आ जाते हैं और एक बंदा उससे बोल रहा होता है कि वाइस गिल्ड लीडर इसमें आपकी कोई भी है वो गलती भी नहीं है, इसमें सारी जो अब गिल्ड मास्टर चोई थे और वाइस गिल्ड मास्टर सू थे उन्हीं की है ना वो गलती थी। लेकिन सलीशिया इन लोगों को कुछ भी है ना वो नहीं बोलती है, वो काफ़ी उदास दिख रही होती है, जिसे देखने के बाद ये लोग अपने घुटनों पे आ जाते हैं एंड एक सलीशिया से बोल देता है कि प्लीज़ आप गिव अप है वो बिल्कुल मत कीजिए। ये बंदा बोलने लगता है कि मैं ये जो अब एक ऑनेस्ट लाइफ है उसे जीना चाहता हूँ क्योंकि मैं एक बच्चे का बाप हूँ। हम ये जो नॉर्दर्न आर्मी की गिल्ड के जितने भी सिंस हैं उनको अपने ऊपर है वो लेंगे, इस सब में वाइस गिल्ड लीडर आपकी कोई भी गलती है ना वो नहीं है और आप इस तरह से लूज है वो नहीं कर सकते। लेकिन सलीशिया उनसे बोलने लगती है कि ये मेरी ड्यूटी है क्योंकि ये जो अब गिल्ड है ना इसकी एक लौती कैप्टन है वो मैं बची हूँ, तुम लोगों के पास कोई भी अब मतलब नहीं बनता है, ये सारी जो अब सिंस है इसे अपने ऊपर है वो लेने का। लेकिन सामने ये जो बंदा होता है वो सलीशिया से बोल देता है कि वाइस गिल्ड मास्टर आपको असल में एक चीज़ है वो बिल्कुल नहीं पता है कि हम जो लोग हैं ना वो असल में मर्डरर्स हैं। ये सुनते ही सलीशिया काफ़ी ज़्यादा शौक है वो हो जाती है। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें रे के तरफ का सीन दिखाया जाता है। हीम डाल रे से बोल रहे होते हैं कि मैंने तुम्हारी जो इन्फॉर्मेशन दी वो अब न्यूज़ रिपोर्टर्स ये सबको बता दी, ये बता कि मैंने कुछ गलत किया क्या? लेकिन रे उनसे बोल देता है कि नहीं बिल्कुल नहीं, बल्कि आपके इस ऐसा कहने की वजह से मैं एक सुपरस्टार है वो बन चुका हूँ। और इसी तरह से रे बताने लगता है कि हाँ ये जो चीज़ थी ना इसी की वजह से रे एक सुपरस्टार है वो बन चुका है एक ही बार में। और जितने भी न्यूज़ और टीवी चैनल है उनके अंदर रे अब पूरी तरह से फ्रंट पेज पे है ना वो है कि एक ऐसा हंटर जो एक सी रैंक का हंटर के रूप में अवेकन हुआ था वो बहुत ज़्यादा कम टाइम में एक ए रैंक वाला हंटर है वो बन चुका है और इसने एक ए रैंक वाला डंजन है उसे अकेले ही लगभग पूरी तरह से क्लियर है वो कर दिया है। तो फिर ये अंडरडॉग असल में है कौन? इसी तरह की न्यूज़ रे के बारे में हर जगह पे चल रही थी और रे को एक निकनेम है वो मिल चुका है जो अब यहाँ पे एक अंडरडॉग का निकनेम है। और हिमडाल रे से बोलने लगते हैं कि तुम्हें ये जो अब अंडरडॉग का निकनेम है वो पसंद आ रहा है क्या? मेरे को नहीं लगता कि ये जो नेम है ना ये तुम्हारे ऊपर सूट करता है, क्योंकि ये जो नेम है ना वो अब यहाँ पे एक कमज़ोर लोग होते हैं उनके लिए होता है अंडरडॉग। रे उनसे बोल देता है कि ना, मेरे जैसे एक हंटर जिसके पास कोई भी अथॉरिटी नहीं है उसके लिए ये नेम काफ़ी ज़्यादा अब सूटेबल भी है। हिमडाल उससे बोलने लगते हैं कि मैं थोड़ा चिंता कर रहा था कि तुम्हें ये जो निकनेम है वो अच्छे से पसंद है ना वो नहीं आएगा, लेकिन मैं बेफालतू में ही चिंता कर रहा था। रे अब सोचने लगता है कि मेरे को मेरा जो नेक्स्ट प्लान है ना उसके लिए इन्हें अब ये बताना ही होएगा। और वो हिमडाल से बोल देता है कि हिमडाल तुम्हें ये कैसे पता चला कि मैंने ये जो अब यहाँ पे अब क्रिएशन है हीरो की ये अपने एडवांटेज के लिए ना वो यूज़ किया है। और हिमडाल रे से ये सुनने के बाद थोड़ा शांत से पड़ जाते हैं एंड वो बोलते हैं कि तुम्हारा मतलब क्या है। रे बताने लगता है कि ये जो अब टाइम का एरा है ना इसके अंदर एक हीरो क्रिएट करना ये सब जो बातें है ना वो ज़्यादा नहीं करी जाती है। इस एरा के जो लोग हैं उन्हें लगता है कि एक हीरो वो पैदा होते ही टाइम है वो क्रिएट हो जाता है और यहाँ पे ये जो अब सपोर्टर्स होते हैं वो उन्हें क्रिएट करते हैं या फिर सारी जो किस्मत और टाइम एक साथ मिल जाए तब वो हीरो है वो बन जाते हैं। और रे भी ये जो हिमडाल होते हैं उनसे बोल देता है कि ब्रदर मेरे को पता है कि तुम भी ये जो एसगार्ड है उसके एक मेंबर हो। हिमडाल रे से ये सुनते ही अपना जो ऑरा होता है उसे बहुत ज़्यादा निकालने लगते हैं। वो बहुत ज़्यादा ऑरा निकाल रहे होते हैं, आसपास की चीज़ें भी इफेक्ट हो रही होती है। ओडिन भी ये जो ऑरा होता है उसे महसूस कर पाए होते हैं काफ़ी ज़्यादा दूर से ही। उसका एक बंदा बोल रहा होता है क्या हो गया, लेकिन ओडिन बोल देते हैं कुछ भी नहीं। दोबारा से हमें रे को दिखाया जाता है और रे इतना ज़्यादा ऑरा ये सब कुछ देखने के बाद कहने लगता है तो फिर ये है इनकी ट्रू पावर। और हिमडाल लेकिन अब अपने आप को संभाल लेते हैं और रे से कहने लगते हैं कि अच्छा तो फिर तुम्हें कैसे पता चला ये सब के बारे में। रे को ऑफ कोर्स ये जो डीमन किंग की ऑटोबायोग्राफी थी उससे इसके बारे में पता चला था। हिमडाल से बोलने लगता है कि पहले मेरे को आपसे एक चीज़ है वो पूछनी है कि अभी तक आप ये जो चीज़ें कर रहे हो वो असल में कर क्यों रहे हो। ये ऐसा है कि या तुम्हें मेरा प्लान है वो ऑलरेडी पता है और फिर भी इसीलिए इस तरह से एक्टिंग है वो कर रहे हो। हिमडाल रे से बोल देते हैं कि अच्छा तो फिर तुमने ऑलरेडी सारी चीज़ें है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से समझ ली है, चलो ठीक है मैं बताता हूँ कि असल में मैं तुम्हारे प्रति काफ़ी ज़्यादा बहुत देर से सस्पिशियस था। तुम्हारी ये जो अब यहाँ पे ग्रोथ रेट है वो कितना ज़्यादा एबनॉर्मल है और यहाँ पे ये सारी तुम्हारे जो सोचने का तरीका है, तुम ये सारी जो चीज़ें करते हो वो सब। और ये रे उनसे बोलने लगता है कि मैंने असल में ये सारी जो चीज़ें करी थी ना वो इसलिए करी थी ताकि मैं भी ये जो अब एसगार्ड है ना उसे ज्वाइन करना चाहता हूँ। रे बताता है एसगार्ड एक जो अब सीक्रेट ग्रुप है हंटर्स का जिसके अंदर सबसे ज़्यादा इंक्रेडिबली स्ट्रॉन्ग हंटर्स है ना वो रहते हैं। तो फिर अब मेरी जो रियल वॉर है ना वो अब स्टार्ट होने वाली है। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है। हमें दिखाया जाता है रे सलीशिया एक फैक्ट्री में मिलने के लिए वो आए होते हैं और यहाँ पे रे उससे बोल देता है कि चलो ठीक है तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारा ज़्यादा टाइम है वो नहीं लूँगा। लेकिन सलीशिया उससे बोलने लगती है कि ये जो अब राहीन रिवर डंजन था ना उसी के अंदर मेरा सारा काम है वो ख़त्म हो चुका है, मेरे को ऐसा लगता है, क्योंकि अब मेरे पास मेरी ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड है उसकी भी कोई भी अथॉरिटी है वो बची नहीं है, मैं पूरी तरह से यूजलेस हूँ, मैं किसी भी चीज़ के लिए केपेबल हूँ ना वो बिल्कुल भी नहीं हूँ। लेकिन रे उससे बोल देता है नहीं ऐसा नहीं है, आप सही में काफ़ी ज़्यादा अच्छी पर्सन हो लेडी सलीशिया। लेकिन सलीशिया अब उससे है ना वो बोलने लगती है कि मिस्टर रे तुम तो ऐसे बोल रहे हो कि तुम्हें सब कुछ है ना वो ऑलरेडी पता है, और वो अब चिल्लाने लगती है, वो बोलती है ठीक है तो फिर हाँ मेरी ये जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड थी जिसकी मैं वाइस लीडर थी वो असल में ट्रैश गिल्ड है और मैं वो जो कचड़ा था ना ट्रैश उसका एक पार्ट थी। और वो थोड़ा रो रही होती है, जिसे देखने के बाद रे उससे कह देता है कि कुछ हुआ क्या। सलीशिया रे को बताने लगती है कि मैं ये सारी चीज़ें थी उसके बारे में अवेयर है वो बिल्कुल नहीं थी, मेरे को इसके बारे में नहीं पता था कि ये जो लोग थे वो गिल्ड लीडर था ना उसकी अब ऑर्डर्स पे बहुत सारे इनोसेंट लोग थे उसे मारते थे। रे भी सुन के थोड़ा सरप्राइज हो रहा होता है। सलीशिया ज़मीन पे बैठ चुकी होती है और वो रे को बताने लगती है कि तुम्हारे साथ जो हुआ था तुम्हें याद है ना, एक जो अब यहाँ पे हंटर और नॉर्मल पर्सन है उसके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उसके बाद ये लोग डार्क में जो भी लोगों ने इनके साथ कॉन्फ्लिक्ट किया है ना उसको ये असैसिनेट है वो करवा देते थे, उनको मरवा देते थे। और ये जो गिल्ड लीडर था वो तो अब नॉर्मल लोग थे, उन्हें एक कीड़े के समान भी है ना वो नहीं समझता था। ये बहुत ज़्यादा डिप्रेस होकर वो ये बोल रही होती है। रे इसे देख के सोचने लगता है कि ये जो चीज़ है ना ये इसके लिए सही में बहुत ज़्यादा है, जिसके पास बहुत ज़्यादा हाई लेवल वाले मोराल्स ये सब है ना वो है, और इसी तरह से चलता रहा तो फिर ये ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी झेल है वो नहीं पाएगी। लेकिन मैं इस तरह से एक ड्रैगन स्लेयर है उसे लूज बिल्कुल भी नहीं कर सकता हूँ। इसी के बाद रे सलीशिया से बोल देता है कि मिस सलीशिया अगर इसी तरह से और भी जो चीज़ें हैं वो अगर कंटिन्यू हो रही है तो फिर तुम वो क्या करोगी। एक दिन अगर डंजन कहीं पे अपीयर हो गया और ये जो हंटर्स लोग हैं वो अपना एक बहुत ज़्यादा अच्छी पावर्स के साथ अवेकन है वो हो रहे हैं तो फिर नॉर्मल लोग उनको बिल्कुल भी अपोज है वो नहीं कर सकते हैं। ये सारी जो चीज़ें थी वो एक छोटी सी जो नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड थी उसके अंदर है वो हो रही थी। अगर ऐसा भी हो सकता है कि सारी जो चीज़ है ना वो और भी किसी और गिल्ड में है वो हो रही होंगी, तो फिर क्या तुम वो सारे जो लोग हैं उनकी तरफ अपनी पीठ है वो कर लोगी क्या? मैं इस तरह की जो भी इविल चीज़ें क्रिएट हो रही है वो उन्हें रोकना है वो चाहता हूँ। और वो भी चिल्ला के सलीशिया से बोल देता है तुमने जो भी सारी चीज़ें अब यहाँ पे सुनी है और देखी है मैं वो सारी चीज़ें होने से है ना वो रोकना चाहता हूँ। सलीशिया भी रे से चिल्ला के बोलने लगती है अच्छा तो फिर मिस्टर रे तुम ये सारी चीज़ें हैं वो रोकना चाहते हो तो फिर मैं बता दूँ मेरे को भी पता है कि तुम सही में काफ़ी ज़्यादा ग्रेट पर्सन हो, बट क्या तुम्हें वो जो पर्सन है उसकी ताकत का कोई भी अंदाज़ा है क्या? हम उसके सामने बिल्कुल भी है ना वो कुछ भी नहीं है। मैं तो वो जो पर्सन है उससे सही में बहुत ज़्यादा कमज़ोर हूँ। तो फिर तुम्हारे पास कोई भी प्लान है क्या कि तुम ये जो वर्ल्ड है इसे कैसे चेंज करोगे, जबकि तुम्हारे सामने में उस जैसे लोग है ना वो हैं। और यहाँ पे वो जो पर्सन पर्सन बहुत देर से बात है वो चल रही है, वो पर्सन असल में और कोई नहीं ओडिन है, जो ये जो अब हंटर एसोसिएशन है ना उसका लीडर है। इतने में रे को एक मौका दिखता है तो वो सलीशिया को बोल भी देता है कि मैं असल में फ्यूचर से आया हूँ, और सलीशिया ये सुन के काफ़ी ज़्यादा शौक हो रही होती है। रे कंटिन्यू उससे बोलने लगता है कि फ्यूचर में कुछ एक ऐसी चीज़ होने वाली है जिसकी वजह से वॉयलेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ है वो होने वाला है, उसे रोकने के लिए मेरे को असल में तुम्हारी हेल्प है उसकी ज़रूरत चाहिए होगी। चलो ठीक है, हंटर एसोसिएशन है उसने हम सब लोगों को है ना वो बुलाया है जो ये राहीन के अंदर सर्वाइव करे थे, तो फिर हम वो जो अब चीज़ सारी ख़त्म हो जाएगी ना उस सब के बाद तो फिर मिलेंगे एक दूसरे से। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें दिखाया जाता है रे अपने अपार्टमेंट में होता है और न्यूज़ देख रहा होता है। न्यूज़ में ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के सारे जो अब पोल होती है उसे खोल दी गई होती है एंड बताया जा रहा होता है कि ये लोग इधर दूसरे जो इनोसेंट लोग हैं उनका मर्डर ये सब है वो करते रहते हैं। ये रे न्यूज़ में ये सब कुछ देखने के बाद कह रहा होता है कि मेरे को लगा था नॉर्दर्न आर्मी के बारे में काफ़ी ज़्यादा गलत बोला जाएगा, उनकी सारी पोल खोली जाएगी, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही डिटेल में नहीं जा रहे हैं क्या? ये तो ऐसा था कि इन लोगों को ऑलरेडी उनके बारे में सारी चीज़ें पता थी, लेकिन अब इनके पास उसका कोई यूज़ नहीं है तो ऐसी बस न्यूज़ जो है ना वो चला दे रहे हैं इतना सब कुछ। इतने मेरे को नोटिफिकेशन आता है कि उसका जो अब यहाँ पे अब सोल होल्डिंग स्कल है उसने दो वो जो सोल उसने एब्जॉर्ब करी थी उसे अच्छे से एब्जॉर्ब है वो कर लिया है, तो फिर तुम अपना जो फैमिलियर है उसे इस जगह पे अब समन है वो कर सकते हो। जिसे देखने के बाद रे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते हुए बोलता है कि फाइनली ये जो अब सोल होल्डिंग स्कल था इसने वो जो चोई और सू है उन दोनों की आत्मा को अच्छे से एब्जॉर्ब है ना वो कर लिया है। तो फिर अब रे जल्दी से अपना जो अब फर्स्ट समन होता है उसे करने का ट्राई करता है। तो फिर जब वो समन करता है और जब वो समन कर लेता है अपना फर्स्ट चीज़ को, तब वो देखता है कि वो एक छोटा सा स्केलेटन का सर है वो होता है जो उसे समन कर पाया होता है। और यहाँ पे ये जो स्कल होता है ना वो असल में बात भी कर पाया होता है। तो वो बोल रहा होता है यस my master. रे ये स्केलेटन देख के काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट है वो हो चुका होता है। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें रे को दिखाया जाता है। रे थोड़ी ट्रेनिंग है उसे कर रहा होता है और वो कह रहा होता है कि माना जो होता है वो आसपास में हर जगह है वो फ्लो करते रहता है और इसे हम नॉर्मली अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब है वो कर सकते हैं। डीमन किंग की ऑटोबायोग्राफी में लिखा था कि वो ये जो अब माना है इससे सेटिस्फाई है वो नहीं था इस मेथड को एब्जॉर्ब करने वाला। तो फिर उसने एक और जो अब यहाँ पे मेथड था ना उसे क्रिएट कर दिया था आसपास में से एयर में से जो माना है उसे एब्जॉर्ब करने का, जो अब माना स्ट्रीम था। और ये वाला जो मेथड है रे यही ट्राई कर रहा होता है, लेकिन वो उसे अच्छे से कर नहीं पा रहा होता है। वो कह रहा होता है कि वो जो अब डीमन किंग की ऑटोबायोग्राफी थी उसके अंदर ये वाला जो अब मेथड है ना इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में है वो बताया नहीं गया है, तो फिर मैं अच्छे से सारी चीज़ें ना समझ नहीं पा रहा हूँ, थोड़ा मुश्किल है इसे करना। और यहाँ पे असल में बहुत जल्दी एक ऐसा इंसिडेंट होने वाला है कि जो अब ए रैंक वाले हंटर है वो सी रैंक वाले हंटर है वो बन जाएंगे, तो फिर मेरे को इससे पहले और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है वो होना होगा। इतने में रे को योंग का मैसेज है वो आ जाता है, वो बोल देता है कि मैं तुम्हें ये जो एसोसिएशन है उधर के लिए एस्कॉर्ट है वो करूँगा।
और यहाँ पे रे ये देख के बोल देता है कि तो फिर मेरे को उस पर्सन से मिलने का टाइम है वो आ चुका है फाइनली। वो जो पर्सन है वो ओडिन की बात हो रही है, जो अब हंटर एसोसिएशन का है वो लीडर है। इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। एंड एक और बार फिर से अगर आपको manhwa manhua या फिर मांगा है उन्हें हिंदी में पढ़ना है तो फिर आप Description में दिए गए लिंक पे क्लिक करें और जो वेबसाइट है उसको चेकआउट करें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। इतने में रे को एक मौका दिखता है तो वो सलीशिया को बोल भी देता है कि मैं असल में फ्यूचर से आया हूँ। और सलीशिया ये सुन के काफ़ी ज़्यादा शौक हो रही होती है। रे कंटिन्यू उससे बोलने लगता है कि फ्यूचर में कुछ एक ऐसी चीज़ होने वाली है जिसकी वजह से वॉयलेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ है वो होने वाला है, उसे रोकने के लिए मेरे को असल में तुम्हारी हेल्प है उसकी ज़रूरत चाहिए होगी। चलो ठीक है, हंटर एसोसिएशन है उसने हम सब लोगों को है ना वो बुलाया है जो ये राहीन के अंदर सर्वाइव करे थे, तो फिर हम वो जो अब चीज़ सारी ख़त्म हो जाएगी ना उस सब के बाद तो फिर मिलेंगे एक दूसरे से। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है। हमें दिखाया जाता है रे अपने अपार्टमेंट में होता है और न्यूज़ देख रहा होता है। न्यूज़ में ये जो अब नॉर्दर्न आर्मी गिल्ड के सारे जो अब पोल होती है उसे खोल दी गई होती है एंड बताया जा रहा होता है कि ये लोग इधर दूसरे जो इनोसेंट लोग हैं उनका मर्डर ये सब है वो करते रहते हैं। ये रे न्यूज़ में ये सब कुछ देखने के बाद कह रहा होता है कि मेरे को लगा था नॉर्दर्न आर्मी के बारे में काफ़ी ज़्यादा गलत बोला जाएगा, उनकी सारी पोल खोली जाएगी, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही डिटेल में नहीं जा रहे हैं क्या? ये तो ऐसा था कि इन लोगों को ऑलरेडी उनके बारे में सारी चीज़ें पता थी, लेकिन अब इनके पास उसका कोई यूज़ नहीं है तो ऐसी बस न्यूज़ जो है ना वो चला दे रहे हैं इतना सब कुछ। इतने मेरे को नोटिफिकेशन आता है कि उसका जो अब यहाँ पे अब सोल होल्डिंग स्कल है उसने दो वो जो सोल उसने एब्जॉर्ब करी थी उसे अच्छे से एब्जॉर्ब है वो कर लिया है, तो फिर तुम अपना जो फैमिलियर है उसे इस जगह पे अब समन है वो कर सकते हो। जिसे देखने के बाद रे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते हुए बोलता है कि फाइनली ये जो अब सोल होल्डिंग स्कल था इसने वो जो चोई और सू है उन दोनों की आत्मा को अच्छे से एब्जॉर्ब है ना वो कर लिया है। तो फिर अब रे जल्दी से अपना जो अब फर्स्ट समन होता है उसे करने का ट्राई करता है। तो फिर जब वो समन करता है और जब वो समन कर लेता है अपना फर्स्ट चीज़ को, तब वो देखता है कि वो एक छोटा सा स्केलेटन का सर है वो होता है जो उसे समन कर पाया होता है। और यहाँ पे ये जो स्कल होता है ना वो असल में बात भी कर पाया होता है। तो वो बोल रहा होता है यस my master. रे ये स्केलेटन देख के काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट है वो हो चुका होता है। इसी के बाद हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें रे को दिखाया जाता है। रे थोड़ी ट्रेनिंग है उसे कर रहा होता है और वो कह रहा होता है कि माना जो होता है वो आसपास में हर जगह है वो फ्लो करते रहता है, और इसे हम नॉर्मली अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब है वो कर सकते हैं। डीमन किंग की ऑटोबायोग्राफी में लिखा था कि वो ये जो अब माना है इससे सेटिस्फाई है वो नहीं था इस मेथड को एब्जॉर्ब करने वाला। तो फिर उसने एक और जो अब यहाँ पे मेथड था ना उसे क्रिएट कर दिया था आसपास में से एयर में से जो माना है उसे एब्जॉर्ब करने का, जो अब माना स्ट्रीम था। और ये वाला जो मेथड है रे यही ट्राई कर रहा होता है, लेकिन वो उसे अच्छे से कर नहीं पा रहा होता है। वो कह रहा होता है कि वो जो अब डीमन किंग की ऑटोबायोग्राफी थी उसके अंदर ये वाला जो अब मेथड है ना इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में है वो बताया नहीं गया है, तो फिर मैं अच्छे से सारी चीज़ें ना समझ नहीं पा रहा हूँ, थोड़ा मुश्किल है इसे करना। और यहाँ पे असल में बहुत जल्दी एक ऐसा इंसिडेंट होने वाला है कि जो अब ए रैंक वाले हंटर है वो सी रैंक वाले हंटर है वो बन जाएंगे, तो फिर मेरे को इससे पहले और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है वो होना होगा। इतने में रे को योंग का मैसेज है वो आ जाता है, वो बोल देता है कि मैं तुम्हें ये जो एसोसिएशन है उधर के लिए एस्कॉर्ट है वो करूँगा। और यहाँ पे रे ये देख के बोल देता है कि तो फिर मेरे को उस पर्सन से मिलने का टाइम है वो आ चुका है फाइनली। वो जो पर्सन है वो ओडिन की बात हो रही है, जो अब हंटर एसोसिएशन का है वो लीडर है। इसी के साथ ये पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। एंड एक और बार फिर से अगर आपको manhwa manhua या फिर मांगा है उन्हें हिंदी में पढ़ना है तो फिर आप Description में दिए गए लिंक पे क्लिक करें और जो वेबसाइट है उसको चेकआउट करें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।